Anushka Sharma की सेकंड प्रेगनेंसी में दिक्कत, विदेश में चल रहा है इलाज। Bollywood स्टार Anushka Sharma को लेकर एक परेशान कर देने वाली खबर सामने आई है। Anushka Sharma की प्रेगनेंसी में दिक्कत है, जिसकी वजह से virat kohli ने उनका इलाज विदेश में कराने का फैसला किया है। पिछले दिनों क्रिकेटर डिविलियर्स ने एक्ट्रेस की प्रेगनेंसी को कंफर्म करते हुए एक वीडियो में बताया था कि virat kohli ने अपने परिवार संग वक्त बिताने के लिए छुट्टियां ली हैं। हालांकि बाद में उन्होंने अपने बयान से पलटी मार ली थी और अपने बयान को लेकर माफ़ी भी मांगी थी। अब खबर है कि डिविलियर्स ने कहा था वो एकदम सही है, लेकिन Anushka Sharma की प्रेगनेंसी में दिक्कत की खबरें सामने आ रही हैं। entertainment न्यूज़ वर्ल्ड में खेल पत्रकार अभिषेक त्रिपाठी के एक ट्वीट ने इस बात की ओर इशारा किया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि जो डिविलियर्स ने कहा था वह बात सही थी। कुछ दिक्कतें हैं जिसके कारण विराट ने विदेश में डॉक्टर को दिखाने और परिवार के साथ रुकने का निर्णय किया। उन्होंने बीसीसीआई से अनुमति लेकर इस समय परिवार के साथ वक्त बिताने की अनुमति ली है। हमें उनके सुखद भविष्य की कामना करनी चाहिए। अब इस ट्वीट पर सोशल मीडिया में खलबली मच गई है। इस ट्वीट पर लोग जमकर कमेंट कर रहे हैं। 3 फरवरी 2024 को AB de Villiers ने यूट्यूब चैनल पर virat kohli के टेस्ट सीरीज में हिस्सा न लेने की वजह का खुलासा करते हुए कहा था कि उनकी पत्नी दूसरा बच्चा एक्सपेक्ट कर रही हैं। उन्होंने कहा था कि हाँ, उनका दूसरा बच्चा आने वाला है। हाँ, ये परिवार का वक्त है। यदि आप खुद के लिए सच्चे और जेन्युइन नहीं हैं तो आप उस ट्रैक से उतर जाते हैं। मुझे लगता है कि लोगों की प्रायोरिटी परिवार होता है। आप विराट को जज नहीं कर सकते। डिविलियर्स के इस बयान के वायरल होने के बाद उन्होंने अपने बयान से यू टर्न ले लिया। बाद में एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर कहा था कि परिवार सबसे आगे आता है। मैंने इसके साथ एक गलत जानकारी शेयर कर ज़बरदस्त गलती कर दी जो बिल्कुल भी सच नहीं है। मुझे लगता है कि कुछ भी हो जाए विराट के लिए प्राथमिकता पहले परिवार है। किसी को नहीं पता कि वहाँ क्या हो रहा है। मैं उन्हें शुभकामनाएं देता हूँ, जिस भी वजह से वो ब्रेक पर हैं, वो मजबूती के साथ वापसी करें।